नमस्कार, मैं हूं पारस दीक्षित और आप देख रहे हैं The Gali Mohalla show और हमारे साथ मौजूद हैं जगत डांस एकेडमी के director and choreographer mister Divya Srivastava. Divya Srivastava ji, पहले तो आपका The Gali Mohalla show में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you so much.
Divya ji, बताइए कि आप इतना बड़ा इवेंट कराने जा रहे हैं शाहजहांपुर डांस फेस्ट 2023, तो इतना बड़ा इवेंट आपको कराने के लिए आपको किन लोगों ने प्रेरित किया और आपके माइंड में कहाँ से आया कि इतना बड़ा इवेंट कराया जाए जिसमें आप बतौर सेलिब्रिटी ऋषभ शर्मा जी को बुला रहे हैं?
प्रेरित करने के लिए हमारी डांसर कम्युनिटी से ही है, बहुत सारे लोग हैं जिनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती, जिस वजह से क्योंकि मैं जो इवेंट्स करता हूँ, मैंने जो, जो अभी तक जर्नी जी मतलब डांसिंग में जी है, उसके अकॉर्डिंग मैंने देखा है कि हम लोगों को शाहजहाँपुर के डांसर्स को उतनी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती है। तो कहीं ना कहीं मुझे वो चीज़ बार बार मतलब टिक कर रही थी कि मुझे ये चीज़ करना चाहिए, मुझे वो प्लेटफॉर्म बनाना चाहिए जहाँ पे शाहजहाँपुर के डांसर्स को वो मुकाम मिल सके या वो फेम मिल सके, उनको लगे कि हाँ हम कुछ मेरी लाइफ में कुछ नया ब्रेक थ्रू आया है। तो इस वजह से मैंने ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया था।
अच्छा, आपका ये डांस का जो इवेंट आप करा रहे हैं तो इसका उद्देश्य क्या है कराने का?
डांस का उद्देश्य ये है कि डांसर्स के पास हम लोगों के सोर्सेज नहीं होते हैं, ठीक है। हम लोगों का टैलेंट तो बहुत है, एक्सप्लोर करने के लिए कोई प्लेटफॉर्म उतना अच्छा नहीं है और देखा जाए तो हम लोगों के पास उतना शायद काम भी नहीं होता है डांसर्स के पास में। तो हम लोग ये चाहते हैं कि इस प्लेटफॉर्म से हमारे जो डांसर्स हैं जो बाहर से आ रहे हैं और जो कंपटीशन हो रहा है ओवरऑल कई सिटीज़ को मिला के हो रहा है, तो जब वो उनके साथ कम्पीट करेंगे और जो ऋषभ शर्मा सर हैं जो डांस प्लस और इंडिया बेस्ट डांसर के कोरियोग्राफर्स भी हैं और उसमें कम्पीट भी कर चुके हैं, तो उनके सामने परफॉर्म करने से लोगों का लेवल भी ग्रो होगा और हम लोगों को कुछ नई चीज़ें सीखने को भी मिलेंगी।
अच्छा, अभी तक आपने मतलब इसके ऑडिशंस वगैरह भी आपने रखे होंगे, तो अभी सारे ऑडिशंस हो चुके हैं?
जी, अब इसके सारे ऑडिशन हो चुके हैं, बस अभी ऑनलाइन चल रहा है। एक तारीख के बाद से ऑनलाइन भी ऑडिशन सारे बंद हो जाएंगे। तो हम लोगों के जो ऑफलाइन ऑडिशन थे वो सीतापुर, लखीमपुर और गोला था, हरदोई है, शाहबाद है, पूरनपुर, बीसलपुर और हम लोगों ने बरेली में भी इसको रखा था। तो सारे ऑडिशन मोस्टली निपट चुके हैं, बस अब रिजल्ट अनाउंस होना शुरू हो चुके हैं धीरे धीरे। जो ग्रैंड फिनाले हमारा चार जून को होगा पीएस पब्लिक स्कूल में, तो वो सारे बच्चे वहाँ से जो चयनित प्रतिभागी हैं वो, वो आके ऋषभ शर्मा सर के सामने अपना टैलेंट को दिखाएंगे।
मतलब कि आसपास के जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं उन सभी में ऑडिशंस हुआ है, वहाँ के सारे पार्टिसिपेंट भी आ रहे हैं परफॉर्म करने के लिए। तो आपको ये इवेंट कराने में कितनी कठिनाइयाँ आ रही हैं?
कठिनाइयाँ तो दिन प्रतिदिन कठिनाइयाँ ही हैं, हमेशा एक नई सुबह होती है और नई कठिनाई का सामना करना पड़ता है। बट जब तक ज़िंदगी में कठिनाइयाँ नहीं आएंगी तो कभी नए मुकाम हासिल नहीं होंगे। तो बस ये कठिनाइयों का भी एक अपना अच्छा एक्सपीरियंस लेते हुए, इनसे कुछ सीखते हुए बस लाइफ को बढ़ा रहे हैं और अपने शो को एक अच्छा बनाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। हमारी जो टीम है जो मेरे साथ काम करती है और हम लोग सब लोग मिलके एक अच्छा इवेंट मतलब प्लान कर रहे हैं। और मेरी जगत डांस एकेडमी का हमेशा से एक मोटिव रहा है कि हम लोगों ने शहर में कुछ नया करने की कोशिश करी है हमेशा। जैसे कि आपने देखा होगा शायद अभी जो हमारे यहाँ बॉलीवुड सॉरी भोजपुरी मूवी जो शूट हुई थी उसमें भी हमारे बच्चे परफॉर्म कर चुके हैं निरहुआ सर के सामने। तो हम लोग दिन प्रतिदिन कोशिश कर रहे हैं कि अपने आप को नया बनाएं, नया दिखाएं और कुछ नया प्लेटफॉर्म यहाँ के लिए शाहजहाँपुर के लिए क्रिएट कर सकें।
वो ऐसे कौन कौन लोग हैं जो आपको इस इवेंट के लिए बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत सपोर्टिव हैं?
सबसे पहले मैं अपने बड़े भैया का नाम लेना चाहूँगा जिनका नाम है संदीप गुप्ता, अभिषेक रामा बर्मन, रोहित राज, अखिल, विशाल जावरानी, कृष्णांग और शादान खान।
जो पार्टिसिपेंट आएँगे, परफॉर्म करेंगे, तो उनमें से जो भी विनर्स बनेंगे, उनके लिए आप क्या कर रहे हैं, उनको क्या दे रहे हैं?
मोस्टली आपने शोज़ में देखा होगा तो विनर्स को कैश प्राइज़ या ट्रॉफी मिलती है, बट हम लोगों का प्रोसीजर ये भी है कि हम उसको सीखने का एक मौका भी देंगे। कैश प्राइज़ और ट्रॉफी के साथ साथ में एक सेलिब्रिटी डांस वर्कशॉप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं, जो हमारा बेबी वर्क का फर्स्ट होगा, जूनियर का होगा, सीनियर का होगा, do it का होगा, ग्रुप का होगा, हम उसको फ्री ऑफ कॉस्ट एक सेलिब्रिटी डांस वर्कशॉप प्रोवाइड कराएँगे ताकि उसको सीखने का मौका भी मिले और जीत का जो हौसला है वो अपना कंटिन्यू आगे कर सके।
शाहजहाँपुर में मैं देख रहा हूँ कि पिछले कई सालों से जो है डांस की कंडीशन काफ़ी ख़राब होती चली आ रही है, तो इसके पीछे रीज़न क्या है?
रीज़न मेरी एक अकॉर्डिंग जो भी है सीखने का, कलाकार यहाँ सीखना नहीं चाहते हैं। डांसर्स हैं जो एक लिमिटेड एरिया बना के कंफर्टेबल हो चुके हैं और फिर जो हमारे यहाँ इवेंट्स होते हैं वो उतने अच्छे इवेंट्स भी नहीं होते हैं शायद कि हम लोगों को और मौका आगे मिल सके। तो कहीं ना कहीं हम लोग एक तरीके से पिछड़ते जा रहे हैं। डांसर्स कई ऐसे डांसर्स हैं जो बहुत अच्छे डांसर्स हैं, शायद मेरे से भी अच्छे बहुत अच्छे अच्छे डांसर्स थे यहाँ पे जो शाहजहाँपुर में अब डांस छोड़ चुके हैं। शायद वो डांसिंग अब नहीं करते हैं या कुछ कोचिंग चला रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं। तो एक अच्छा प्लेटफॉर्म ना मिलने की वजह से हम लोगों का जो टैलेंट था वो कहीं ना कहीं पीछे पिछड़ता चला गया, जिस वजह से हम लोगों के जो डांसर्स हैं ना अब बहुत गिने चुने रह गए हैं। गिनी चुनी अकेडमियाँ हैं। पहले जो इवेंट्स होते थे उसमें टैलेंट अपना आता था, जो हम लोगों को दिखा देखने के लिए अच्छा मिलता था, अच्छे अच्छे डांसर्स थे, सिर्फ एक दो ही यहाँ से अच्छे निकल पाए, बाकी सारे सब पिछड़ते चले गए। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ का मेन जो रीज़न है मेरे अकॉर्डिंग लगा है, तो शायद बोल सकते हैं सीखना और दूसरा अच्छे शोज़ होना।
और रही यहाँ पर जो इवेंट होते आए हैं डांस को लेकर, तो उन इवेंट में उन इवेंट के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
इवेंट के बारे में बोलेंगे कि इवेंट का कॉन्सेप्ट तो अच्छा होता था, ऐसा नहीं कि इवेंट का कॉन्सेप्ट नहीं अच्छा होता था, बट शायद वो जो विनर्स होते थे वो विनर्स बन के ही रह जाते थे। उसके बाद उनका कुछ आगे कुछ नहीं हुआ, शायद उन्होंने करने की कोशिश नहीं करी या उनको भी लगा होगा कि शायद अब इतना मैंने जीत लिया है शो तो बस हो गया। तो उस वजह से लोगों ने अपना एक एरिया बना रखा है, उसके आगे कोई निकलना नहीं चाहता। बट ये है कि अगर कंटिन्यू यहाँ पे नई जनरेशन आती है, अच्छा काम करती है, तो शायद माँ बाप को प्रेरित करेंगे कि उनके बच्चे भी वो अपने बच्चों को अच्छा सिखाना मतलब सिखाना चाहें, उनके टैलेंट को बढ़ाना चाहें, क्योंकि कहीं ना कहीं डांसर्स पिछड़ते हैं। वो भी है, सिर्फ ये है कि हम लोगों को प्लेटफॉर्म के अभाव में, अगर हम लोगों को वो कंटिन्यू प्लेटफॉर्म मिलते रहते हैं जहाँ पे अपने टैलेंट एक्सप्लोर कर रहे हैं तो कभी इशू नहीं आएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ ये भी है कि बच्चा जब सीखता है उसे पॉलिश करने के लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिलता है, जब वो प्लेटफॉर्म पर जाता है तो उस प्लेटफॉर्म के बाद उसको क्या मिल रहा है, कहीं वो गुमनाम तो नहीं हो जाएगा, कहीं वो विनर बन के कहीं खो तो नहीं जाएगा। तो वो भी देखने के लिए हम लोगों को लगना पड़ेगा और नई जनरेशन को इस चीज़ पे ज़रूर काम करना पड़ेगा और कंटिन्यू अच्छे शोज़ हम लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
अगर हम आपकी डांस की जर्नी की बात करें तो आपकी डांस जर्नी कब स्टार्ट हुई, कब से कब तक चली और उस उस जर्नी के बीच आपको किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ा, किन लोगों ने आपको सपोर्ट किया, किन लोगों ने नहीं सपोर्ट किया, मतलब धिक्कार दिया आपको डांस को लेकर, क्योंकि डांस एक ऐसा कि क्या डांस करोगे जाके यार, ये करो वो करो, डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, पढ़ाई करो, लेकिन डांस को लेकर थोड़ा लोगों की थिंकिंग जो है अलग तरह की रही है।
एक्चुअली मेरी डांसिंग की स्टार्ट मेरी बीएससी के बाद हुई थी। मैंने बीएससी कंप्लीट किया और फिर मैं डांसिंग करना स्टार्ट किया था। तो तीन चार साल मैंने कंटिन्यू डांसिंग किया, रियलिटी शोज़ के ऑडिशन दिए, dance plus India's best dancer था इन और इंडियाज़ गॉट टैलेंट है, मतलब बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पे मैंने मतलब अपने टैलेंट दिखाया भी है और मैं वर्कशॉप भी आज भी लेता हूँ, कैंप भी करता हूँ, सब कुछ करता हूँ। उसके बाद सडनली मेरे लाइफ में 2017 आई और 2017 में मैंने अपनी एकेडमी खोलने का फ़ैसला लिया। उसके बाद से आज मेरी एकेडमी को लगभग साढ़े पाँच साल होने जा रहे हैं। कंटिन्यू मैं वो काम भी कर रहा हूँ और एक छोटा सा रियलिटी शो बोल सकते हैं, ईश्वर चैनल पे आया था डांसर हिंदुस्तानी, तो मैं उस पर भी परफॉर्म कर चुका हूँ। मैं उसका सेमी फाइनलिस्ट रहा था और बस कंटिन्यू अभी लगा हूँ, क्लास भी सीख रहा हूँ, डांस भी कंटिन्यू सिखा भी रहा हूँ, स्कूलों में भी काम कर रहा हूँ, वेडिंग का भी काम करता हूँ, मतलब एवरी प्लेटफॉर्म पे मैं अपना काम कर रहा हूँ। तो अब एज ए ऑर्गेनाइज़र एक अच्छे शो भी लाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कुछ अच्छा प्रोवाइड कर सकूँ, तो वो भी चल रहा है। और बाकी मेरी फैमिली ने मुझे बहुत सपोर्ट किया इस चीज़ के लिए, मतलब मेरे मेरी मम्मी है, मेरी दीदी है, मैं जो अब इस दुनिया में नहीं है, बट उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया इस चीज़ के लिए। और मेरे जितने फ्रेंड्स हैं आज भी वो साथ में हैं मेरे, तो उनका भी बहुत मेरी लाइफ में बड़ा योगदान है।
अच्छा, आपने जब एकेडमी ओपन की है, एकेडमी ओपन करने से पहले जब आप खुद ही सीख रहे थे तो उस टाइम पर अ, मतलब आप फैमिली सपोर्ट तो था ही था आपके लिए, आपके ऊपर, लेकिन क्या है कि जब आप निकलते होंगे, समाज में जाते होंगे तो आसपास के लोगों का क्या कहना होता था आपके प्रति?
एक्चुअली यहाँ तक डांस को बोले तो लोग शौक़ के तरीके से सीखना चाहते हैं और शौक़ के तरीके से ही देखते हैं। तो कहीं ना कहीं ये होता है कि हमारे आस पड़ोस के दोस्त हैं, मिलने जुलने वाले हैं, तो वो हम लोगों को बहुत मतलब मुझे खुद का मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि क्या ही डांस कर रहे हो, इससे क्या हो जाएगा, और कहीं जॉब कर लो, ये कर लो, वो कर लो। तो मतलब लोग अपना जो थोड़ा सा होता है ना एक्सपीरियंस देते हैं, बोलते हैं कि मतलब आप डांस छोड़ दो, यही कब तक इसमें लाइफ चलेगी, एक एज तक नाच सकते हो या कुछ भी कर सकते हो। हर कोई व्यक्ति रियलिटी शो में नहीं चला जाता, बट हर कोई रियलिटी शो में चला नहीं जाता है, बट मेहनत करने वाले को कुछ ना कुछ तो मुकाम हासिल होता है। तो उस बेस पे मेरे साथ भी ये सारी चीज़ें हुई हैं, बट हाँ, शुक्रगुजार हूँ अपनी फैमिली का कि उन्होंने कभी मेरा सपोर्ट छोड़ा नहीं मुझे और हमेशा सपोर्ट किया है और आज भी करते हैं।
हमारे चैनल The Gali Mohalla show के दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे अपने इस इवेंट को लेकर?
Jagat dance academy Shahjahanpur dance fest लेकर आई है, जिसका ग्रैंड फिनाले 4 जून 2023 को बीएस पब्लिक स्कूल में होने वाला है, जिसमें जज जो है मिस्टर ऋषभ शर्मा है, इंडियाज़ बेस्ट डांसर और डांस प्लस के कोरियोग्राफर हैं। तो The Gali Mohalla शो के सभी दर्शकों को मैं हार्दिक स्वागत करता हूं कि हमारे शो में आएँ और हमारे शो का और जगत डांस एकेडमी का काम देखें।